खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट अच्छे लेबरे के बारे फिर आपका स्वागत है देश में अब तक राम के नाम पर खूब सियासत हुई और अब सियासत दान दो कदम आगे बढ़कर परशुराम को भी राजनीती में ले आए हैं 2022 विधान सभाचनाओ में अपनी स्थिती मजबूत करने के लिए समाजवादी पार्टी ने ताक जोकनी शुरू कर दी है और बीजेपी के राम नाम की सियासत की कार्ट के तौर पर समाजवादी में भी परशुराम के नाम का सहरा लिया है हमारे समाजवादाता ने खास बार्चित की समाजवादी पार्टी के राज़्टियर सचीफ प्रोफेसर अभिशेक मिश्रा से अब भगवान परशुराम की मूर्ती की अस्थापना करने जा रहा है अखिर इसका उद्देश और जरूरत के उपड़ी आप से इक मिश्रा जी बताएंगे भगवान परिशुराम की मूर्ति की स्थापना भगवान परिशुराम चेतना पीट के तहत हम लोग कर रहे हैं ये एक हमारा कम से कम पिछले दो तीन साल का विचार है जो आज फलीभूत हो रहा है हम लोग लगातार अपनी ट्रस्ट बना करके इस ट्रस्ट के माध्यम से चाहे गरीब किसी का घर गिर गिर गिया तो उसका घर बनवाने का काम क्या आपने देखा होगा बहराइच में गरीब बच्चियों की शादी की बात हो पढ़ाई लिखाई की बात हो अभी उन नाव में किसी के अनाज से मदद की हम लोगों ने एक और किसी का घर गिर गया भी कादीपूर में उसकी मदद की जो कानूनी लड़ाई नहीं लड़ पाते उस पे काम किया अब हम लोगे मन में ये था हम लोग लगातार आज से पहले ओडिसा गये थे ओडिसा में मिलकर आये थे महाँ पत्थर के बड़ा कलाकार है मूर्तियों के चिन्ने गए थे गुजरात देखकर के आये थे स्टाची अफ यूनिटी देखकर के आये थे और जैपुर में कल हम लोग पूरी तरीके से एक बहुत बाड़ी संख्य में वहाँ जितने कलाकार हैं कोई प्राइम मिनिस्टर अवाड़ी है कोई प्रेजिडन्ट अवाड़ी है किसे को पदम श्री मिल चुका है सबसे मिलके एक ब्रॉंज की बड़ी मूर्ती की स्थापना की बात हुई है तो हम लोग ने मन बनाया है कि 108 फिट की जो कि दुनिया की भगवान परिशुराम की सबसे बड़ी मूर्ती होगी अध्वितिय मूर्ती अप्रतिम मूर्ती जैसा न भूतो न भविश्वा ये शैद नहीं कहना है चाहिए आगे हो सकता है लोग और बड़ा काम करें लेकिन आज की तारीक में दुनिया का सबसे बड़ी मूर्ती स्थापना होगी और हम लोग उस पे काम कर रहे हैं इसका एक बात और कहना चाहूँगा पंकर जी कि इसका किसी भी तरीके से राजनीती से कोई लियना देना नहीं है ये अलग बात है आप पतिकार करते हो हम लोग उससे पहले management consulting करते थे investment banking करते थे आज हम लोग इस line में हैं ये मेरा काम है ये मेरा profession है लेकिन ये जो भगवान परश्राम जी के आराधना है वो हमारा संसकार है हम अपने आपको भगवान परश्राम का वन्शज मान करके काम करते हैं हमारा वो आराध्य है हम उनकी पुजा आर्चना करते हैं घरों में मंदरों में लगाते हैं हम लोग जहां देखोगे वहां आपको भगवान दिखाई पड़ेंगे तो इसको राजनीती का चश्मा मुझे लगता है बहुत छोटा है इसके लिए और भगवान बहुत बड़े हैं भगवान विश्नु के छटे अवतार के रूप में वो धर्ती पे आये चिरनजीव हैं आज भी हमारे आपके बीच हैं सत्योग त्रेता द्वापर और कल्योग च कह रही कि जात की राजनीत जब इनकी सरकार थी तब ब्रहमणों के लिए कुछ नहीं किया आयोग पुरा एक जात के लिए बना दिया मुश्मों को ले करके भी सवाल उठाया और आपके पार्टी के सांसर ने कल मंदिर को ले करके सवाल उठाया उसको ले करके भी भारती ज तुष्टी करण की राजनीत हो रही देखें ये इस देश का मैं कह सकता हूँ कहीं ने कहीं इस देश की राजनीती में पिछले 15-20 सालों का दुर्भाग्य है कि धर्म को मंदिरों को इश्वर को जो इश्वरी सत्ता है उसको राजनीती के नज़स देखा जाने लगा और जात देना मैं बिल्कुल नहीं देना चाहूंगा क्योंकि अगर वो धर्म को हमारे भगवान को उन्होंने तो महापुरुष बता दिया था आपने देखा हो कि जिस तरह हमने भगवान परश्राम की विश्णु जी की जो अवतार हैं उनकी हमने छुट्टी डिकले की थी महापुर उसको आकर के भातिजनता पार्टी की सरकार में माननी योगी आदितनाच जी ने उनको महापुरुष बता दिया का ये तो महापुरुष थे इनकी छुट्टी ख़तम की जाती इसका भातिजनता पार्टी जवाब नहीं देगी वो लगातार बढ़ती जा रही है कैमनामन रोसन के साथ पंकर चत्रवेदी जनतंत्र टीवी लखनो